live लगातार देख रहे हैं। और भूमि माफियाओं की बात करें तो आप ये देख सकते हैं कि वो प्रखंड स्तर तक तो छोड़िए, ग्रामीण स्तर तक भी पहुंच गया है। और जिस ज़मीन पर मैं खड़ा हूँ, जहाँ आप देख सकते हैं हमारे बाईं ओर कि यहाँ ईटा बालू और छड़ी गिरा हुआ है जो भूमि माफियाओं द्वारा गिराया गया है। और मैं आपको बताऊं कि इस ज़मीन को 30 मार्च 1956 को तीन परिवारों को जो भूमिहीन थे या आप ये कह सकते हैं कि आर्थिक रूप से काफ़ी कमज़ोर थे, उनको भूदान के द्वारा दिया गया था ताकि उनकी जीविको जीविकोपार्जन हो सके। आज स्थिति यह है कि भू माफिया और अंचल अधिकारी या आप ये कहें कि अंचल निरीक्षक के मिलीभगत से इस ज़मीन को कई बार बेचा जा चुका है और इस पर कब्जा करने की बात चल रही है। हालांकि हम उस परिवार से भी आपको मिलाएंगे जिनको ये ज़मीन जो है 1956 में आवंटित हुआ था और जिनके नाम से ये आवंटित हुआ था। आज जहाँ तक हमारी जानकारी है कि वो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनके परिवार के लोग या उनके वंशज हमारे साथ हैं। हम उनसे बात करेंगे कि क्या है इसकी स्थिति। आइए हम उनसे बात करते हैं और आपको बताते हैं क्या दिक्कत हुआ, आपको बताइए।
सर, हम काफ़ी समय से अंचल अधिकारी को रिपोर्ट दे रहे हैं, जिसमें जो है सरकारी अमीना के नापी जोखी भी किए हैं, लेकिन ये हम लोग का जो है रसीद नहीं काट रहे हैं। बार बार
ये ज़मीन आप लोगों को कैसे प्राप्त हुआ था?
ये भूदान से हमारे दादा को मिले थे, छोटू सोनार के नाम से, उन्नीस सौ छप्पन में, तीस तीन उन्नीस सौ छप्पन को का मिला, मिला हुआ है।
छप्पन में।
और इसका सारा पेपर हमारे पास मौजूद है। और हम लोग का पेपर जो है, ये CO साहब बोल रहे हैं कि नहीं ये सब फर्जी कागज़ है। और वो लोग जो है अनिल पोद्दार हैं और एक अनिल सिंह है।
तो आप कैसे साबित कर रहे हैं कि आपका कागज़ जो है सो वो सही है?
हम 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 जो है गए हजारीबाग भूदान जग समिति का ऑफिस, हजारीबाग ऑफिस है, वहाँ सूचना अधिकार के तहत हमने मांगा रिपोर्ट कि सर इसको हमको सत्यापन कर दिया जाए कि ज़मीन हम लोग को दिया गया है या फिर या <clears throat> शोभा देवी शकुंतला देवी को दिया गया है।
पटियाला का। हाँ।
तो वो वहाँ से सत्यापित करके हमको दिए हैं कि नहीं, वो ज़मीन छोटू सोनार बातू तुरी और का हो गया बिशुन चमार के नाम से मिला हुआ है।
दोबारा आप अंचल अधिकारी से बात किया तो उन्होंने क्या कहा?
वो पाँच दिन का समय लिए थे। पाँच दिन से सम, मतलब जो है समझिए कि पच्चीस तारीख को हम उनसे मिले थे, सत्यापित लेटर सब दिखा दिए उनको, बोला ठीक है पाँच दिन का हमको टाइम दो, हम इसको जो है रद्द करेंगे और आप लोग जो है जमाबंदी कायम करेंगे। लेकिन वो बारह जो है सोमवार को भी आए, वो निकल गए। कल मंगलवार को भी आए, वो निकल गए, कोई मुलाकात नहीं। आज पता चलता है कि वो चल गए घर गांव।
हमारे, हमारे साथ और भी लोग हैं जिनको इस ज़मीन आवंटित हुआ था, हम उनसे ही बात करेंगे और वो भी बताएंगे कि क्या स्थिति। आप लोग को आवंटित हुआ था,
बोलिए तो जाएंगे बोलिए जो बोले
क्या दिक्कत हुआ था बताइए।
ज़मीन के बारे यही चीज़ हुआ है कि भूमिदान से मिला हुआ है।
दादा।
परदादा का नाम
पर भाता भातुतुरी के भातुतुरी के नाम पे नहीं मिला है छप्पन में। छप्पन में मिला CO के पास गए थे।
भादुदुरी आपके कौन थे?
दादा दादाजी था मेरा। CO के पास गए तब मैं हमको बताया कि जाली पेपर है। ये जाली पेपर कहाँ से लाए उठा के? बोला, जाली पेपर नहीं है सर, इसको देख, चेक करके देख लीजिए, काम करिए, आगे बढ़ाइए। जमा करते हुए अभी तक मेरा कोई कार्रवाई नहीं कर कर रहा है।
अभी अभी CO क्या बोल रहे हैं?
CO अभी पाँच दिन का टाइम लिया था, फिर भी कोई काम नहीं कर रहा है।
आप सुन रहे हैं इस परिवार को कि आज भूमाफिया ऐसे हावी है कि जो ज़मीन दान स्वरूप इनको मिल चुका है और इस ज़मीन को मिले हुए लगभग सत्तर साल होने को है, उसके बाद भी आज भी उस ज़मीन पे ये लोग कायम नहीं हो पा रहे हैं। शिबू आर्मी के जिला सचिव एम चंद्रा जी, हम उनसे भी बात करेंगे कि इस ज़मीन के बारे में उनका क्या कहना है। जैसा कि हमको लग रहा है कि इन परिवारों के पक्ष में वो भी संघर्षरत हैं, हम उनसे बात करते हैं कि क्या है वास्तु स्थिति। क्या है सर आप यहाँ पर का वास्तु स्थिति, क्या लग रहा है आपको?
सर ऐसा है, ये जो तीनों परिवार हैं काफ़ी दलित परिवार हैं, काफ़ी दीनहीन ज़िंदगी जी रहे हैं ये। इसकी वजह से इन लोगों को पूर्व समय में दिया गया इनके पूर्वजों को। लेकिन आज के समय में देखा जा रहा है कि यहाँ अंचल कार्यालय में जो हमारे CO साहब हैं या हम इसके पहले जो सीआई साहब रहे, जो आज ट्रांसफ़र होकर Koderma चले गए हैं, मिस्टर हरिकृष्णा प्रसाद, ये दोनों मिल करके भू माफियाओं के साथ मिलकर इस ज़मीन का सौदा कर दिए। इनके जो जायज़ ज़मीन का जो कागजात है, जो भू भूदान जग कार्यालय के द्वारा इनको निर्गत किया गया, उसको ही ये फर्जी बताकर, फर्जी कागजात को जायज़ बताकर उसका जमाबंदी दर्ज कर दिए, उसका रसीद निर्गत कर दिए और इन लोगों को बार बार ऑफिस से भगाया जाता रहा। लेकिन शिबू आर्मी के पहलकदमी के द्वारा जब ये बात जगह पर आई तो अब इस चीज़ को स्थापित किया गया, साबित किया गया कि इन रैयतों को जो प्राप्त है कागजात वो जायज़ है, जिसको CO ने भी माना, जिसका सारा कागजी प्रमाण।
आप कैसे प्रमाणित कर सकते हैं कि इन लोगों का पेपर जायज़ है?
जी, ये भू, भू ये भूदान जग कार्यालय के द्वारा इन लोगों को जो सर्टिफाई करके दिया गया अपना ऑफिस के द्वारा, वो इसका प्रमाण है, जो इसको साबित करता है कि इन लोगों को प्राप्त कागजात जायज़ है। और जो और लोग दिखा रहे हैं, जो इस ज़मीन पर कब्जा करके इस ज़मीन का सौदा भी कर रहे हैं, इस ज़मीन का तीन लोगों के साथ सौदा किया गया, जिसका साक्षात प्रमाण आपके साथ यहाँ पर है। ईंटा रखा है, बालू रखा है, छर्री रखा है, एक मियाँ जी रखे हैं। एक
टोटल टोटल कितना ज़मीन है ये?
ये पाँच एकड़ पंद्रह डिसमिल का ये रकबा है जो इन तीनों को आवंटित है।
कौन है सी यहाँ CO अभी कौन है, किनसे बात हुई थी आपकी?
ये यहाँ के CO हैं मिस्टर राम सुमन प्रसाद, और ये लगातार किसी को भी वैल्यू नहीं देते हैं और ये बार बार इन लोग को टाल रहे हैं। हम लोगों ने इनको लिखित रूप से भी आवेदन किया कि अगर आप इस पर कार्रवाई नहीं करेंगे तो हमारी पार्टी शिबू आर्मी जेएमएम इस पर आंदोलनात्मक कार्रवाई करेगी, जिसकी सारी जिम्मेवारी आपकी होगी।
आपने सुना है हेमचंद्रा जी को, इनका कहना है कि अगर हमारी जायज़ मांगे को नहीं सुनी गई तो हम लोग आगे भी आंदोलन करने को बाध्य हैं। live लगातार के लिए संध्या अचल के साथ मैं अरुण बर्नवाल, मरकच्चो Koderma.
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।